हेलो, कैसे हैं आप सब? मैं आपका मेंटर और आप देख रहे हैं Learn English Without Rules का एक नया और फ्रेश सेशन। बारी है the Hindu editorial vocabulary. Session की शुरुआत करेंगे, लेकिन उससे पहले जो लोग इस चैनल पर नए हैं और वैसे पुराने लोग जिन्होंने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑल पर जरूर रखिएगा ताकि यहाँ से जो भी वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिले और कोई सेशन मिस ना हो, क्योंकि हर एक सेशन अगर इंग्लिश सीखने के लिहाज से देखा जाए ना तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस चैनल से मैं कोई भी ऐसा एपिसोड नहीं डालता हूं जो आपके लिए यूजलेस होता है, वो कुछ ना कुछ सिखाता जरूर है। इसलिए चैनल पर बने रहिए, वीडियो को जब भी देखिए शुरू से अंत तक देखिए, भगा करके मत देखिए। और हाँ, अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। आप सब लाइक नहीं करते हैं, मैं आपसे कई बार पूछा भी हूं कि लाइक नहीं करने की वजह अगर वीडियो में कोई त्रुटि है तो मुझे बताइए, क्योंकि आप सबके आ, कहने पर ही और आप सबके प्यार के बदौलत ही ये वीडियो, ये चैनल यहां तक पहुंच पाया है। तो लाइक करना भूलिएगा नहीं। चलिए सेशन की शुरुआत करते हैं। Learn English Without Rules के सेशन में एक बार फिर से आप सबका तहे दिल से स्वागत है। उम्मीद है आप सब तैयार हैं। तो चलिए फटाफट सेशन की शुरुआत करते हैं और आज जो वर्ड्स लिए गए हैं यहाँ पर हम उसको आपके सामने रखते हैं। चलिए, सेशन का जो पहला वर्ड है वो है सैल्वो। सैल्वो एक नाउन की तरह इस्तेमाल होता है और सैल्वो का मतलब होता है the act of firing several guns और dropping several bombs etcetera at the same time, a sudden attack और a sudden outburst of cheer. दो तरीके का मीनिंग होता है, एक तो धमाका होता है, जय जयकार के सेंस में ले सकते हैं, बारूद की बौछार के सेंस में, और अपवाद के अर्थ में भी कभी कभी इस्तेमाल करते हैं। तो मैंने यहां पर जो सेंस लिया है वो धमाका के अर्थ में यहां पर रखा है। The act of firing several guns और dropping several bombs etcetera at the same time, a sudden attack कह सकते हैं सैल्वो के लिए, और इसका सडन आउटबर्स्ट ऑफ चीयर्स, जय जयकार का भी जो है सेंस हम यहां पर रख सकते हैं। सिनोनिम की बात करें तो बैरेज, वॉली एंड बम्बार्डमेंट। क्या हो जाएगा? बैरेज, वॉली एंड बम्बार्डमेंट इसके सिनोनिम के तौर पर रखेंगे। एंटोनिम यहां पर मुझे लगा नहीं इसलिए मैंने डाला नहीं है। एग्जाम्पल देख लेते हैं। The first salvo exploded a short distance away. क्या कह रहा है? The first salvo exploded a short distance away, मतलब है कुछ दूरी पर। The first salvo exploded a short distance away. चलिए अगला जो शब्द है वो है क्लैमर। क्लैमर नाउन और वर्ब दोनों तरीके से इस्तेमाल किया जाता है। इसका जो पार्ट्स ऑफ स्पीच है वो नाउन भी है और वर्ब भी है। क्लैमर का मतलब होता है to demand something in a loud और एंग्री वे, है ना, किसी चीज का डिमांड करना, वो भी किस तरीके से, एंग्री और चिल्ला करके, लाउड मतलब गुस्से से और चिल्ला करके किसी चीज का डिमांड करना, To demand something in a loud और एंग्री वे, मतलब चिल्लाकर या क्रोध में कोई मांग करना, कोलाहल के अर्थ में भी हम इसका इस्तेमाल करते हैं क्लैमर का। सिनोनिम की बात करें तो हॉल, बेलो एंड वोसिफरेट, क्या हो जाएगा? हॉल, बेलो एंड वोसिफरेट इसके सिनोनिम के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। एंटोनिम की बात करें विस्पर, मर्मर एंड साइलेंस, क्या हो जाएगा? विस्पर, मर्मर और साइलेंस इसके एंटोनिम के तौर पर हम इस्तेमाल कर सकते हैं। एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल कह रहा है the audience clamoured for the show begin. Audience किस चीज के लिए भाई मांग कर रहे थे जोर जोर से? For the show begin. यहां पर जो पहला शब्द आया वो है सैल्वो। सैल्वो का मतलब होता है धमाका या जय जयकार से। The act of firing several guns और ड्रॉपिंग सेवरल बॉम्ब्स etcetera at the same time और सडन अटैक के अर्थ में हम सैल्वो का इस्तेमाल करते हैं। दूसरा जो शब्द हमने लिया है क्लैमर। क्लैमर है नाउन और वर्ब, और ये शब्द हमने लिया नहीं है, ये एडिटोरियल में उपलब्ध है। और ये आप समझिए कि the Hindu की जो एडिटोरियल पेज होती है ना, उसमें जितने भी चार एडिटोरियल होते हैं, दो छोटे वाले दो बड़े वाले, उस पेज पर जो भी शब्द अब तक कराया है उसको छोड़कर जो नया शब्द होता है वो मैं यहां पर डालता हूं। और एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से भाई साहब इसको करना बहुत जरूरी है, और मेरे साथ आप करते चलिए, दो से तीन महीने में आपको डिफरेंस खुद ही दिख जाएगा। और अब आप ट्राई कर सकते हैं the Hindu के एडिटोरियल पढ़िए। तो दूसरा वर्ड है क्लैमर। क्लैमर का मतलब होता है to demand something in a loud और एंग्री वे, मतलब चिल्लाकर या क्रोध में कोई मांग करना, और कोलाहल के अर्थ में इसका इस्तेमाल करते हैं। चलिए अगले पेज पर बढ़ते हैं। ये है प्लॉजिबली। प्लॉजिबली एडवर्ब है और इसका जो सेंस होता है in a way that seems reasonable और प्रोबेबल। क्या दिखता है कि ऐसा तरीका जो रीजनेबल और प्रोबेबल दिखे, मतलब है विश्वसनीय ढंग से हम प्लॉजिबली का इस्तेमाल करते हैं इस सेंस में। सिनोनिम की बात करें तो क्रेडिबली, रीजनेबली एंड प्रोबेबली, क्या हो जाएगा? क्रेडिबली, रीजनेबली एंड प्रोबेबली इसके सिनोनिम के तौर पर इस्तेमाल करेंगे। एंटोनिम की बात करें तो रिडिकुलसली, अनलाइकली एंड इम्प्रोबेबली, क्या हो जाएगा? रिडिकुलसली, अनलाइकली और इम्प्रोबेबली इसके एंटोनिम के तौर पर हम इस्तेमाल कर सकते हैं। एग्जाम्पल देख लें, both candidates can plausibly claim victory is within their reach. क्या कह रहा है? Both candidates can plausibly claim victory is within their reach. अगला जो शब्द है यहां पर वो है एवर। एवर वर्ब की तरह इस्तेमाल होता है to state clearly and strongly that something is true और एसर्ट। क्या है? टू स्टेट क्लियरली और strongly that something is true और एसर्ट के अर्थ में हम इसका इस्तेमाल करते हैं, मतलब है वादा करना या दावे के साथ कहना। एवर का मतलब क्या होता है? वादा करना या दावे के साथ कहना, किसी चीज को ऐसा कहना क्लियरली और स्ट्रांगली कि वो सही है। सिनोनिम की बात करें तो assert, declare, claim, state and affirm. क्या हो जाएगा? Assert, declare, claim, state and affirm इसके सिनोनिम के तौर पर इस्तेमाल करेंगे। एंटोनिम की बात करें deny, repudiate, reject and negate. क्या हो जाएगा? Deny, repudiate, reject and negate इसके एंटोनिम के तौर पर इस्तेमाल करेंगे। चलिए एग्जांपल देखते हैं। She averred that she had never seen the man before. क्या है? She averred that she had never seen the man before, मतलब है कि उसने क्या किया? दावा किया है ना, कि she averred that she had never seen the man before। इस पेज पर जो दो शब्द आए, पहला है प्लॉजिबली। प्लॉजिबली का मतलब होता है विश्वसनीय ढंग से, in a way that seems reasonable and probable, in a way that seems reasonable and probable। दूसरा जो शब्द है एवर, इसका मतलब होता है to state clearly and strongly that something is true, और असर्ट के अर्थ में हम इसका इस्तेमाल करते हैं। एवर का ये वर्ब की तरह इस्तेमाल होता है और वो एडवर्ब की तरह। चलिए अगले पेज पर बढ़े। अगला जो शब्द है वो टेंटामाउंट। टेंटामाउंट एडजेक्टिव की तरह इस्तेमाल होता है, having the same effect और value of something specially something bad, मतलब है कि समान प्रभाव का मूल्य वाला, विशेष करके कुछ बुरा, है ना, विशेष करके क्या, कुछ बुरा, ठीक है, समान, तुल्य और बराबर के अर्थ में, लेकिन विशेष करके कुछ बुरा, ध्यान रखिएगा, having the same effect और value as something specially something bad, इस अर्थ में। सिनोनिम की बात करें तो एनालॉगस, सिमिलर, इक्विवेलेंट, क्या कहेंगे, एनालॉगस, ठीक है, सिमिलर और इक्विवेलेंट, समतुल्य, इस अर्थ में हम सिनोनिम रख सकते हैं। एंटोनिम की बात करें तो डिस्टिंक्ट, वेरियस एंड डिस्पैरिट, क्या हो जाएगा, डिस्टिंक्ट, वेरियस एंड डिस्पैरिट इसके एंटोनिम के तौर पर रखा जा सकता है। एग्जाम्पल देखते हैं, protecting the criminal is tantamount to committing the crime yourself. क्या कह रहा है, protecting the criminal is tantamount to committing the crime yourself, है ना, कि अगर किसी क्रिमिनल को आप प्रोटेक्ट कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं <clears throat> जो है क्राइम करने, खुद से क्राइम करने के बराबर है। टेंटामाउंट का मतलब होता है having the same effect और value as something specially something bad के अर्थ में हम टेंटामाउंट का इस्तेमाल करते हैं। चलिए अगला शब्द है डिजिस्ट। डिजिस्ट जो है ये वर्ब की तरह इस्तेमाल होता है और इसका मतलब होता है to stop doing something. Desist का क्या मतलब होता है, टू स्टॉप डूइंग समथिंग, मतलब है रोक लगाना, छोड़ देना या परहेज करने के अर्थ में। सिनोनिम क्या है, abstain, refrain, cease and eschew. क्या हो जाएगा, abstain, refrain, cease and eschew. और मैं आपसे जानना चाहता हूं कि क्या एस्यू मैंने आपको पढ़ाया है, और पढ़ाया है तो कमेंट में आप उसका मीनिंग लिख करके मुझे बताइए कि एस्यू का क्या मतलब है। सिनोनिम क्या रखा, abstain, refrain, cease and eschew. Antonym की बात करें तो carry on, persist, continue and begin. क्या हो जाएगा, carry on, persist, continue and begin इसके एंटोनिम के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। एग्जाम्पल देख लेते हैं, Each pledge to desist from act of sabotage. क्या है, Each pledge to desist from act of sabotage. क्या है, Each pledge to desist from act of sabotage. तो इस पेज पर जो दो शब्द आए, पहला है टेंटामाउंट। टेंटामाउंट का मतलब होता है having the same effect और value as something specially something bad, है ना, और डिजिस्ट का मतलब होता है टू स्टॉप डूइंग समथिंग, रोक लगाना, छोड़ देना, परहेज करना, इस अर्थ में हम डिजिस्ट का इस्तेमाल करते हैं। चलिए अगला शब्द लेते हैं, वो है मिलेस। मिलेस नाउन की तरह इस्तेमाल होता है और मिलेस का मतलब है a general feeling of being slightly ill or unhappy without any particular reason. क्या है, a general feeling of being slightly ill or unhappy without any reason, or the problems affecting only a particular group of people or situation that are difficult to explain or identify. मतलब है कि बिना किसी कारण के बेचैनी और अप्रसन्नता, इस अर्थ में हम मिलास का इस्तेमाल करते हैं। मिलास का मतलब क्या है कि बिना किसी कारण के बेचैनी या अप्रसन्नता, इस अर्थ में हम मिलास का इस्तेमाल करते हैं। General feeling Of being slightly ill और unhappy without any particular reason, बिना किसी पर्टिकुलर रीजन। कभी कभी ऐसा होता है मन uh, अजीब सा लगता है, अप्रसन्न और खिन्न सा फील होता है, तो उसके लिए हम मलेस इस्तेमाल कर सकते हैं। सिनोनिम की बात करें तो anxiety, worry, concern and unease, क्या हो जाएगा? Anxiety, worry, concern and unease कहेंगे। एंटोनिम की बात करेंगे तो ease, peace, relief and content, क्या हो जाएगा? Ease, peace, relief and content इसके एंटोनिम के तौर पर हम इस्तेमाल कर सकते हैं। एग्जाम्पल देख लेते हैं। We were discussing the roots of the current economic malaise. क्या है? We were discussing the roots of current economic malaise, मतलब है करंट इकोनॉमिक मलेस का जो है रूट डिस्कस कर रहे थे, क्या कारण है, जड़ में क्या है। We were discussing the roots of current economic malaise. तो मलेस का मतलब होता है बिना किसी कारण के बेचैनी या अप्रसन्नता, इस अर्थ में इस्तेमाल करते हैं। और general feeling of being slightly ill और unhappy without any particular reason. चलिए पेज पर जो अगला शब्द है वो है एफ्लिक्ट। एफ्लिक्ट वर्ब की तरह इस्तेमाल होता है और इसका मतलब होता है to cause somebody और something to suffer pain, sadness etcetera. मतलब है दुखी होना या करना, पीड़ित होना या करना, त्रस्त होना या करना, त्रस्त करना, दुखी करना, पीड़ित करना, इस सेंस में हम एफ्लिक्ट का इस्तेमाल करते हैं। सिनोनिम की बात करें plague, persecute, annoy and beset, क्या हो जाएगा? Plague, persecute, annoy and beset, हम इस सेंस में सिनोनिम रख सकते हैं एफ्लिक्ट का। एंटोनिम की बात करें help, soothe, please and comfort, क्या हो जाएगा? Help, soothe, please and comfort, इसके एंटोनिम के तौर पर हम इस्तेमाल कर सकते हैं। एग्जांपल देखा जाए, one of my relatives was afflicted with severe asthma. क्या है? One of my relatives was afflicted with severe asthma. क्या है कि एक जो मेरा रिलेटिव्स है उसमें से करीबी जो है वो एफ्लिक्टेड है, पीड़ित है, किस चीज से? सीवर आजमा से, जिसको आप अस्थमा कहते हैं भाई। One of my relatives was afflicted with severe asthma. क्या है? एफ्लिक्ट का मतलब to cause somebody और something to suffer pain और सैडनेस एटसेट्रा। इस पेज पर जो दो शब्द आए, पहला है मलेस। मलेस का मतलब होता है general feeling of being slightly ill और unhappy without any particular reason, और जो दूसरा है एफ्लिक्ट, इसका मतलब होता है to cause somebody और something to suffer pain और सैडनेस। चलिए अगले पेज पर बढ़ते हैं। अगला जो शब्द है ये डोप। डोप नॉर्मली आपने सुना होगा, डोप सोप स्टाइल के अर्थ में भी इस्तेमाल करते हैं। ऐसे यहां जो सेंस है इस अर्थ में पहले पार्ट्स ऑफ स्पीच देख लें, ये वर्ब और नाउन दोनों तरीके से इस्तेमाल होता है। डोप का कई सारा मीनिंग होता है। एक तो है information specially from a reliable source, क्या है? Information specially from a reliable source इसका, और दूसरा है अ स्टूपिड पर्सन, इस अर्थ में भी इस्तेमाल करते हैं, या फिर an illicit drug used for its intoxicating और यूफोरिक इफेक्ट्स, मतलब ऐसा इलिसिट ड्रग जो कि उसके नशे वाले गुण के कारण यूज किया जाता है। तो यहां पर जो मीनिंग आया वो है जानकारी, मूर्ख व्यक्ति, नशीली दवा, अंदरूनी खबर, इस अर्थ के लिए हम कई सारे अर्थ में डोप का प्रयोग करते हैं। सिनोनिम देखिए, मैंने मिला जुला करके सब रख दिया है। इंफॉर्मेशन जो है वो जानकारी के लिए रख दिया। निनकम्पूप का मतलब होता है मूर्ख व्यक्ति, ये मैंने जो है स्टूपिड पर्सन रख दिया, और ड्रग का मतलब दवा है। मुझे एंटोनिम में यहाँ पर जीनियस लगा, इसके अलावा किसी और का वो जो निनकम्पूप और आप जो है उसके लिए जीनियस रखा, इंफॉर्मेशन और ड्रग के लिए ऐसा कुछ लगा नहीं, इसलिए मैंने डाला नहीं। तो डोप का मतलब यहां पर है information specially from a reliable source, दूसरा मीनिंग है स्टूपिड पर्सन। एग्जांपल देख लेते हैं, कह रहा है you shouldn't have told him you dope, you shouldn't have told him you dope, मतलब तुम्हें उसे नहीं कहना चाहिए ए मूर्ख, you dope. चलिए अगला जो शब्द है वो है प्रोलिफिक। प्रोलिफिक एडजेक्टिव की तरह इस्तेमाल होता है और प्रोलिफिक का कई अर्थों में प्रयोग करते हैं और कई जगहों पर भी यूज होता है। अगर हम आर्टिस्ट और राइटर को देखते हुए कहें तो प्रोड्यूसिंग मेनी वर्क्स एटसेट्रा, इस अर्थ में हम प्रोलिफिक का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर हम प्लांट्स और एनिमल की बात करें तो उस अर्थ में producing a lot of fruits, flowers और यंग, इस अर्थ में करते हैं, या एग्जिस्टिंग इन लार्ज नंबर, इस अर्थ में भी हम प्रोलिफिक का प्रयोग कर सकते हैं। तो यहां पर जो है आर्टिस्ट और राइटर के लिए प्रोड्यूसिंग मेनी वर्क्स, और अगर हम प्लांट्स और एनिमल्स की बात करें तो producing a lot of fruits, flowers, young etcetera. चलिए सिनोनिम कर देते हैं, बहुफलदायक या उत्पादन करने के गुणों वाला, है ना, क्या है बहुफलदायक या उत्पादन करने के गुणों वाला। सिनोनिम देखें तो सिनोनिम हो जाएगा प्रोडक्टिव, फिकन एंड फर्टाइल। क्या हो जाएगा? सिनोनिम हो जाएगा productive, fecund and fertile. Antonym की बात करें तो अनप्रोडक्टिव, स्टेराइल एंड बैरन। क्या हो जाएगा? अनप्रोडक्टिव, स्टेराइल एंड बैरन, इसके एंटोनिम के तौर पर हम इस्तेमाल करेंगे। एग्जांपल देख लेते हैं, the kiwi fruit is known for its prolific yield and good export price. क्या है? Kiwi fruit is known for its prolific yield and good export price. इस पेज पर जो दो शब्द है, पहला है डोप। डोप का मतलब होता है एन इंफॉर्मेशन। क्या है? डोप का मतलब होता है an information specially from a reliable source या फिर अ स्टूपिड पर्सन। दूसरा है प्रोलिफिक, राइटर और आर्टिस्ट के संदर्भ में कहें तो प्रोड्यूसिंग मेनी वर्क्स, और एनिमल और प्लांट्स के संदर्भ में कहें तो producing a lot of fruits, flowers और यंग, या फिर एग्जिस्टिंग इन लार्ज नंबर्स, इस अर्थ में भी हम प्रोलिफिक का इस्तेमाल करते हैं। चलिए अगले पेज पर बढ़ते हैं और ये है एम्बेलिस। एम्बेलिस वर्ब की तरह प्रयोग होता है और इसका मतलब देखिए, to make something more beautiful by adding decoration to it, मतलब है किसी चीज को और बेहतर कर देना उसमें डेकोरेशन ऐड करके, मतलब सजाना संवारना, है ना, सजाने के अर्थ में हम एम्बेलिस का इस्तेमाल करते हैं। दूसरा देखिए, to make a story more interesting by adding details that are not always true, मतलब है किसी स्टोरी को और इंटरेस्टिंग बनाना उसमें कुछ ऐसा जोड़कर जो कि हमेशा सच नहीं होता है, मतलब है बढ़ा चढ़ा करके कहना। तो यहां पर क्या है कि सजाना संवारना या नमक मिर्च लगाना, हमारे बोलचाल में कहते हैं नमक मिर्च लगा करके जो है बात को रख दिया सामने, मतलब बढ़ा चढ़ा करके कह देना। सिनोनिम की बात करें तो decorate, adorn, embroider and exaggerate. क्या है? Decorate, adorn, embroider and exaggerate. Antonym की बात करें तो simplify, harm, scar, belittle and understate. क्या हो जाएगा? Simplify, harm, scar, belittle and understate. Antonym में क्या क्या हो गया? Decorate, adorn, embroider and exaggerate. Example देख लेते हैं, he couldn't resist embellishing the story of his accident a little. क्या कह रहा है? He couldn't resist embellishing the story of his accident a little. यहां पर जो है बढ़ा चढ़ा करके कहना, नमक मिर्च लगाने के अर्थ में यूज हुआ है। He couldn't resist embellishing the story of his accident a little. तो embellish का मतलब क्या है? सजाना, संवारना या नमक मिर्च लगाना, इस अर्थ में इस्तेमाल करते हैं। चलिए अगला शब्द लेते हैं, वो है डेजल। डेजल वर्ब की तरह इस्तेमाल होता है और डेजल का मतलब होता है use about a bright light, तेज रोशनी के लिए होता है, to make somebody unable to see for a short time, मतलब है चौंधिया देने के सेंस में, या फिर to impress somebody very much, है ना, इस अर्थ में भी इस्तेमाल करते हैं। मतलब है चकाचौंध करना, चकित करना, किसी को अत्यंत प्रभावित करना, है ना, किसी को, यहां पर को जोड़ दीजिएगा, किसी को अत्यंत प्रभावित करने के अर्थ में भी हम डेजल का इस्तेमाल करते हैं। सिनोनिम क्या है? इंप्रेस, ओवरवेल्म एंड सरप्राइज। क्या है? Impress, overwhelm and surprise. Antonym क्या है? Disgust, offend and alienate. क्या हो जाएगा? Disgust, offend and alienate. ठीक है, एग्जाम्पल देख लेते हैं। She knows a lot of famous people and tried to dazzle me with their names. क्या है? She knows a lot of famous people and tried to dazzle me with their names. अब यहां पर इस पेज पर जो दो शब्द लिए, पहला है एम्बेलिश। एम्बेलिश का मतलब होता है to make something more beautiful by adding decoration to it, या फिर to make a story more interesting by adding details that are not always true. मतलब है मिर्च मसाला लगा करके कहना और सजाना संवारना, इस अर्थ में हम एम्बेलिश का इस्तेमाल करते हैं। दूसरा है डेजल। डेजल का मतलब ये ब्राइट लाइट के लिए होता है कि हम जिसको नहीं देख पाते हैं, to make somebody unable to see for a short time और to impress somebody very much. मतलब है चकाचौंध करना, चकित करना या किसी को अत्यंत प्रभावित करना, इस अर्थ में हम डेजल का प्रयोग करते हैं। चलिए अगले पेज पर बढ़ते हैं। अगला जो शब्द है वो है राजमेटाज। राजमेटाज एडजेक्टिव की तरह इस्तेमाल होता है और इसका मतलब होता है noisy and noticeable activity intended to attraction attention. क्या है? किस चीज के लिए किया जाता है? Noisy and noticeable activity intended to attraction attention, है ना। टू अट्रैक्शन या टू अट्रैक्ट अटेंशन होना चाहिए, ठीक है। क्या है कि noisy and noticeable activity intended to attract attention, मतलब है कि इंटेंट क्या रहता है कि भैया अट्रैक्शन जो है वो अटेंड कर सके कहीं से। Noisy and noticeable activity intended to attract attention मतलब है भ्रामक या रंगीन, अक्सर भड़कीली कार्यवाही का प्रदर्शन जो किसी के आकर्षण, किसी को आकर्षित करने के लिए किया जाए, है ना, उसके लिए जो है हम इस्तेमाल करते हैं राजमेटाज का। सिनोनिम की बात करें तो हाइप, फैनफेयर, बैलीहू एंड पॉम्प। क्या हो जाएगा? Hype, fanfare, ballyhoo and pomp इसके सिनोनिम के तौर पर इस्तेमाल करेंगे। एंटोनिम की बात करें तो सिंप्लिसिटी, एलिगेंस एंड मॉडेस्टी। क्या हो जाएगा? सिंप्लिसिटी, एलिगेंस एंड मॉडेस्टी जो है ये इसके एंटोनिम के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। एग्जांपल देख लेते हैं। The new car was launched with a great razzmatazz, champagne, food, free gifts and dancers. क्या है? The new car was launched क्या है? The new car was launched with great razzmatazz, champagne, food, free gifts and dancers. चलिए अगला जो शब्द है वो है एसलॉन। एसलॉन नाउन और वर्ब की तरह इस्तेमाल होता है। नाउन और वर्ब इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच है। एसलॉन का मतलब होता है रैंक और पोजीशन और of authority in an organisation और अ सोसाइटी, मतलब है उपाधि स्तर, है ना। क्या कह रहा है? रैंक और position of authority in an organisation और अ सोसाइटी। किसी सोसाइटी में जो है अथॉरिटी का रैंक और पोजीशन, उसके लिए हम एसलॉन का इस्तेमाल करते हैं। सिनोनिम क्या है? Level, rank, grade and order. क्या है? Level, rank, grade and order echelon के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं सिनोनिम के तौर पर। एंटोनिम मुझे लगा नहीं यहां पर, इसलिए मैंने डाला नहीं है। एग्जाम्पल देख लेते हैं। कह रहा है these salary increases will affect only the highest echelons of local government. क्या है? These salary increases will affect only the highest echelons of government, है ना। तो इस पेज पर जो दो शब्द आए वो है रैज़मेटास पहला, noisy and noticeable activity intended to attract attention. क्या है? Noisy and noticeable activity intended to attract attention, और मतलब है भ्रामक या रंगीन, अक्सर भड़कीली कार्रवाई या प्रदर्शन जो किसी को अट्रैक्ट करने के लिए किया जाए। और एसलॉन का मतलब होता है रैंक और position of authority in an organisation और अ सोसाइटी, मतलब है उपाधि से जुड़ा हुआ है, उपाधि स्तर की बात करते हैं, उसके लिए हम एसलॉन का इस्तेमाल करते हैं। चलिए अगले पेज पर बढ़ते हैं। अगला जो वर्ड है वो है एक्लेक्टिक। एक्लेक्टिक एडजेक्टिव और नाउन दोनों तरीके से इस्तेमाल होता है। इसका मतलब होता है डिराइविंग आइडियाज, स्टाइल और taste from a broad and diverse range of source. मतलब क्या है कि डिराइव करे, क्या करे, आइडिया, स्टाइल और टेस्ट कहां से? Broad and diverse range of source से जब करें तो उसको कहते हैं एक्लेक्टिक। चयनशील, विभिन्न स्रोतों से चुनने वाला, उसके लिए हम इस्तेमाल कर सकते हैं एक्लेक्टिक। अगर हम किसी को कहते हैं कि एक्लेक्टिक पर्सन है, मतलब है कि वो आइडिया और स्टाइल और टेस्ट जो है वो डिफरेंट डिफरेंट सोर्स से डिराइव करता है, वो वहां से लेता है। सिनोनिम की बात करें तो डाइवर्स कह सकते हैं, एक्सटेंसिव कह सकते हैं एंड असॉर्टेड कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? Diverse, extensive and assorted. Antonym की बात करें तो नैरो, लिमिटेड एंड होमोजेनस। क्या हो जाएगा? नैरो, लिमिटेड एंड होमोजेनस, इसके एंटोनिम के तौर पर हम इस्तेमाल करेंगे। एग्जांपल देख लेते हैं। She has very eclectic taste in literature. क्या है? बहुत एक्लेक्टिक टेस्ट है उसके पास लिटरेचर में। She has very eclectic taste in literature. Eclectic का मतलब होता है डिराइविंग आइडियाज, स्टाइल और taste from a broad and diverse range of sources. चलिए अगला जो शब्द है वो है इनकम्पास। इनकम्पास वर्ब की तरह इस्तेमाल होता है। इसका मतलब है to include different types of things. क्या है? To include different types of things के लिए हम इनकम्पास शब्द का इस्तेमाल करते हैं। मतलब है सम्मिलित करना और घेरना, इस अर्थ में हम इनकम्पास का इस्तेमाल करते हैं। सिनोनिम कहें include, incorporate, contain and comprise. क्या हो जाएगा? Include, incorporate, contain and comprise encompass के अर्थ में इस्तेमाल होगा। एंटोनिम कहें exclude, preclude, omit and prohibit. क्या हो जाएगा? Exclude, preclude, omit and prohibit इसके एंटोनिम के तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता है। चलिए एग्जांपल देख लेते हैं। The job encompasses a wide range of responsibilities. क्या है? Job encompasses a wide range of responsibilities. क्या करता है? वाइड रेंज ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटीज को शामिल करता है। To include different types of things, इस अर्थ में हम एनकम्पास का इस्तेमाल करते हैं। इस पेज पर जो दो शब्द आए, पहला इक्लेक्टिक, डिराइव आइडियाज, स्टाइल और taste from a broad and diverse range of source, मतलब है चयनशील, विभिन्न स्रोतों से चुनने वाला, इस अर्थ में हम इक्लेक्टिक का इस्तेमाल करते हैं। एनकम्पास का मतलब होता है to include different types of things, मतलब है सम्मिलित करने के अर्थ में हम इसका इस्तेमाल करेंगे। चलिए अगला जो शब्द है वो है डिस्पैशनेट। डिस्पैशनेट एडजेक्टिव की तरह इस्तेमाल होता है और इसका मतलब होता है not influenced by strong emotion and so able to be rational and impartial, मतलब है किसी भी स्ट्रॉन्ग इमोशन से आप इन्फ्लुएंस नहीं है, इसका मतलब है आप रेशनल हैं, इंपार्शियल हैं, मतलब है निष्पक्ष के अर्थ में हम डिस्पैशनेट का इस्तेमाल करते हैं। अगर हम सिनोनिम की बात करें तो equitable, impartial, unbiased and equal, क्या हो जाएगा? Equitable, impartial, unbiased and equal, इसके सिनोनिम के तौर पर इस्तेमाल होगा। एंटोनिम की बात करें तो unjust, partial, biased and inequitable, क्या हो जाएगा? Unjust, partial, biased and inequitable, इसके एंटोनिम के तौर पर इस्तेमाल कर लेंगे। तो डिस्पैशनेट का मतलब है निष्पक्ष, मतलब है not influenced by strong emotion and so able to be rational and impartial, है ना, निष्पक्ष के अर्थ में। एग्जांपल देख लेते हैं। The book is intended to provide a more dispassionate understanding of recent history. क्या है? बुक जो है intended to provide a more dispassionate understanding of recent history. तो इस पेज पर जो पहला शब्द है डिस्पैशनेट, इसका मतलब होता है निष्पक्ष। क्या है? निष्पक्ष, मतलब अनबायस्ड। चलिए अगला जो शब्द है वो हेल। हेल वर्ब और नाउन दोनों तरीके से इस्तेमाल होता है। हेल का मतलब है to proclaim that somebody or something is very good or very special, और to call or wave to somebody or something, मतलब है कि किसी की प्रशंसा करना या बुलाना, इस अर्थ में भी। और हेल का मतलब ओलावृष्टि से भी होता है, ये एक अलग मीनिंग यहां पर मैंने रख दिया है, ओलावृष्टि से भी होता है। तो proclaim some that somebody or something is very good or very special, इसके लिए हेल शब्द का प्रयोग करते हैं। और टू कॉल और वेव समबडी और समथिंग, किसी को बुलाने के अर्थ में जो हाथ हिलाते हैं ना ऐसे करके, उसके लिए भी हम हेल का प्रयोग करते हैं। सिनोनिम की बात करें तो acclaim, praise, applaud and commend, क्या हो जाएगा? Acclaim, praise, applaud and commend. Antonym की बात करें क्रिटिसाइज, कंडेम एंड डिस्करेज, क्या हो जाएगा? क्रिटिसाइज, कंडेम एंड डिस्करेज, इसके एंटोनिम के तौर पर हम इस्तेमाल करेंगे। एग्जाम्पल देख लेते हैं। The expedition was widely hailed as a success. क्या है? The expedition was widely hailed as a success. इस पेज पर जो दो शब्द आए, पहला आया डिस्पैशनेट। डिस्पैशनेट का मतलब होता है निष्पक्ष, मतलब है not influenced by strong emotion and so able to be rational and impartial. Hail का मतलब होता है to proclaim that somebody or something is very good, very special, या फिर टू कॉल और wave to somebody or something, मतलब है कि प्रशंसा करना, बुलाना। और हेल का एक मतलब ओलावृष्टि से भी होता है, ओलावृष्टि भी हेल का एक मीनिंग है। चलिए अगला शब्द है वो है एफिनिटी। एफिनिटी नाउन की तरह इस्तेमाल होता है और इसका मतलब होता है strong feeling that you like and understand somebody or something, usually because you feel similar to him, her or it। मतलब है किसी पुरुष को, नारी को या किसी चीज को, इसलिए यहां पर तीनों लिखा हुआ हिम, हर और it. In some way, किसी तरीके से आप ये पाते हैं कि वो सिमिलर है, या फिर a similar quality in two or more people or things। आप अगर साधारण भाषा में कहें तो उसके लिए a similar quality of two or more people or things, इसके लिए भी हम एफिनिटी का प्रयोग करते हैं। Strong feeling that you like and understand somebody or something, usually because you feel similar to him, her or it, इस अर्थ में हम एफिनिटी का इस्तेमाल करते हैं। मतलब है संबंध, आकर्षण, समानता और सादृश्य, इस अर्थ में हम करते हैं। संबंध और आकर्षण, सिमिलैरिटी, इस अर्थ में भी यूज करते हैं। सिनोनिम देखें, एम्पैथी, रेपर्ड, अकॉर्ड एंड बॉन्ड। क्या हो जाएगा? Sympathy, rapport, accord and bond, इसके सिनोनिम के तौर पर इस्तेमाल होगा। एंटोनिम की बात करें तो dislike, aversion, antipathy and distaste. क्या हो जाएगा? Dislike, aversion, antipathy and distaste, इसके एंटोनिम के तौर पर हम इस्तेमाल करेंगे। एग्जांपल देख लेते हैं। He had always had an affinity for wild and lonely places. क्या है? He had always an affinity for wild and lonely places. चलिए अगला शब्द वो है एक्सपैट्रिएट। एक्सपैट्रिएट का ये जो है नाउन की तरह इस्तेमाल होता है। एक्सपैट्रिएट, इसका मतलब है a person who lives outside his or her own country, मतलब ऐसा आदमी जो अपने देश से बाहर रहता है, outside his or her own country, मतलब है अपने देश से बाहर रहने वाला व्यक्ति या निर्वासित व्यक्ति, उसको कहते हैं एक्सपैट्रिएट। अगर हम सिनोनिम की बात करें तो immigrant, refugee, emigree and exile. क्या हो जाएगा? Immigrant, refugee, emigree and exile. और एंटोनिम की बात करें तो नेटिव, इंडिजीनियस एंड लोकल। क्या हो जाएगा? नेटिव, इंडिजीनियस और लोकल, इसके एंटोनिम के तौर पर हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दूसरा जो शब्द है इस पेज पर वो है एक्सपैट्रिएट। इसका मतलब होता है a person who lives outside his or her own country. Synonym की बात करें तो immigrant, refugee, emigree and exile. और एंटोनिम की बात करें तो native, indigenous and local. Example देख लेते हैं। A large community of expatriates has settled there. क्या है? A large community of expatriates has settled there. A large community of expatriate has settled there. इस पेज पर जो दो शब्द आए, पहला है एफिनिटी। एफिनिटी का मतलब होता है a strong feeling that you like and understand somebody or something, usually because you feel similar to him, her or it in some way. या फिर दूसरा मीनिंग है a similar quality in two or more people or thing, मतलब है सिमिलैरिटी से, समानता से, संबंध और आकर्षण से। इस अर्थ में हम एफिनिटी का प्रयोग करते हैं। एक्सपैट्रिएट का मतलब होता है a person who lives outside his or her own country, मतलब अपने देश से बाहर रहने वाला व्यक्ति या निर्वासित व्यक्ति के अर्थ में हम एक्सपैट्रिएट का इस्तेमाल करते हैं। चलिए अगला जो शब्द है यह है सरमाउंटेबल, और मुझे लगता है कि आखिरी शब्द है। सरमाउंटेबल एडजेक्टिव की तरह इस्तेमाल होता है और इसका मतलब होता है पॉसिबल टू डील विद और सॉल्व सक्सेसफुली। मतलब है किसी चीज को अगर पॉसिबल हो डील करना या सॉल्व करना सक्सेसफुली, उसके लिए हम सरमाउंटेबल कहते हैं। जीतने योग्य या पार करने योग्य या बढ़ने योग्य, इस अर्थ में हम सरमाउंटेबल का इस्तेमाल करते हैं। सिनोनिम की बात करें तो achievable, doable, possible and beatable. क्या हो जाएगा? Achievable, doable, possible and beatable, इस अर्थ में हम सिनोनिम का प्रयोग कर सकते हैं इसके सिनोनिम का। और एंटोनिम कहें तो इनविंसिबल, इम्पर्वियस एंड इम्प्रेग्नेबल। क्या हो जाएगा?
Invincible, impervious and impregnable इसके antonym के तौर पर हम इस्तेमाल कर सकते हैं। सरमाउंटेबल का मतलब है पॉसिबल टू डील विद और सॉल्व सक्सेसफुली। क्या है? पॉसिबल टू डील विद और सॉल्व सक्सेसफुली। एग्जांपल देख लेते हैं। These are major but surmountable obstacles. क्या है? These are major but surmountable obstacles. कैसे ऑब्स्टिकल्स हैं? तो जीतने योग्य, पॉसिबल टू डील विद और सॉल्व सक्सेसफुली। इस सेशन का जो आखिरी शब्द है वो है सरमाउंटेबल। इस पेज पर जो शब्द आया सरमाउंटेबल, एडजेक्टिव की तरह प्रयोग होता है, पॉसिबल टू डील विद और सॉल्व सक्सेसफुली, इस अर्थ में हम इसका प्रयोग करते हैं। मीनिंग है जीतने योग्य, पार करने योग्य, बढ़ने योग्य। सिनोनिम है अचीवेबल, डुएबल, पॉसिबल, बीटेबल और एंटोनिम है invincible, impervious and impregnable. Example मैंने लिया, these are major but surmountable obstacles. उम्मीद है कि आज के सेशन में जो कुल इक्कीस शब्द आपके सामने रखे गए, सबके सब नए थे और आपको सब सीख कर बहुत मजा आया और बहुत सारी जानकारी जुटाने में आप सक्षम हो पाए और ये वीडियो आपको फाइनली पसंद आया। अगर ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर दीजिए। अब तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑल पर जरूर रखिएगा, ताकि यहाँ से जो भी वीडियो अपलोड हो उसकी सूचना आपको समय से मिले। खैर, समय यहाँ से विदा लेने का, बहुत जल्द इस तरह के वीडियोस के साथ फिर आपके सामने उपस्थित होंगे। तब तक के लिए आप घर में रहिए, अपना और अपने परिवारजनों का ख्याल रखिए, खुश रहिए, मस्त रहिए, लेकिन पढ़ते लिखते जरूर रहिएगा। Learn English Without Rules के सेशन से this is B K Singh signing off. Keep reading, keep practicing. Thank you, God bless you.